हालो एन वेल्कम तो देशी पटाका मैं हूँ अरादनाब के साथ जंग है जी हाँ बड़ी जंग है क्योंकि एक बार फिर से बिक बॉस के बाहर निकलने के बार उमर और प्रतीक हुए आमने सामने पर कौन है आगे कौन है पीछे किसका है बोल बाला क्या प्रतीक में छोड़ दिया है उमर रियास को बीछे चलिए आपको बताऊंगी पर उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूले रेखिए हम पहले आकड़ों की बात करते हैं आकड़े क्या कहते हैं अच्छानल पर उमर ने खुद बोला कि मैंने व्यूज के लिए इस गाने को नहीं बनाया उमर रियास जो की बहुत कम अक्टिव हैं अपने यूट्यूब चैनल पर आपको बतादू की मात्र पाँच वीडियो हैं सिर्फ उनके चैनल पर सिर्फ पाँच वीडियो और उसमें से जो ये गाना आया है उमर का उसको वन मिलियन व्यूज मिले हैं एक दिन के अंदर और वन एटी के लाइक से गाने पर जो की अपने आप में बहुत बड़ा आकड़ा है कोई ऐसा चैनल जो नया चैनल हो जिसमें पहले कुछ भी ना हो सिर्गिंती के चार वीडियो रहे हो और अगर उसका कोई गाना वन मिलियन व्यूज एक दिन में हासल कर लेता है तो ये अपने आप में बहुत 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 बड़ी बात है प्रतीक सहच पाल का गाना जो आया अच्छा इसमें प्रतीक को सबसे बड़ा साथ तो मिल गया नीती टेलर का नीती टेलर जो कि खुद टेलिविजन इंडस्टी की बड़ी आक्ट्रेस है नमबर बारा पर ट्रेंड हो रहा है भी भी ये गाना नैना मेरे इंडी म्यूजिक लेबल के तहट ये गाना लाँच हुआ बड़ा लेबल है और 6 मिलियन से जादा फॉलोवर्स है 6.49 मिलियन सब्सक्राइबर्स है इस चैनल के 3.4 मिलियन व्यूज हो चुके हैं इस गाने के और 2,18,000 लाइक्स है लेकिन मैं फिर भी ये कहूंगी कि उमर रियाज ने एक छोटे से चैनल से बहुत बड़ी टक कर दी है प्रतीक सेहजपाल के इस बिग बैनर पर रिलीज हुए गाने को तो यहाँ पर हम ये बिलकुल नहीं कह सकते कि उमर रियाज प्रतीक से हार गए या प्रतीक आगे नेकल गए दे बोथ आज डूइंग गट इन देर ओन और आ जहां एक तरफ प्रतीक बड़े लेबल पर बड़े बैनर तले अच्छा प्रफॉर्म कर पा रही है तो वहीं उमर रियाज अपने ही चैनल पर कमाल करके दिखा रही है आप क्या कहेंगे कमेंट्स में जरूर लिखे वीडियो को लाइक और शेयर करें